क्या कि वेल्डम्टू नीवसं इस लस्टमे मैं आपसे बात करोगा अबाउट लेबल्स होते हैं बड़े काम की चीज होती है लेबल्स करते ही क्या हैं लेबल्स की हेल्ट के आप अपने ä나an के अगज आखको को मेरे असली एड एकाउंट से उसमें 20-20 campaign, 30 campaign, 20-20 ad sets चल रहे होते हैं, अब जब इतने सारे ad sets चल रहे होते हैं, तो उनको organize करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाए, अभी label की help से क्या कर सकते हो, आप ads को organize कर सकते हो, for example, suppose करो, कि ये दोनो ads हैं जो मेरी, ये हैं एक particular program से related जो कि है consulting के बारे में, ठीक है, ये दोनो ads हैं मेरी consulting program से related, अब मैं ये इन दोनों को label देना चाहता हूँ, कि भाईया ये दो ads हैं मेरी consulting program से related, ताकि future में मैं इन दो ads को easily ढूंढ सकूँ, अब future में suppose करो मुझे ये है, कि consulting वाली कौन कौनसी ads हैं, तो easily मैं ढूंढ सकता हूँ, through label, ठीक है, तो ये दोनों में video मैंने select की, मैं गया label पे, और यहां से मैंने किया new label, ठीक है, new label किया, इसका नाम मैंने रख दिया, consulting, और यहां color आ रहा है, मैं color भी change कर सकता हूँ, description देना है, तो वह भी दे सकते हूँ, मैंने किया create, और apply, ठीक है, अब देखाँ, अब सपोस करो, मुझे वो campaign change, जो consulting से related हो, तो क्या करूँगा, simple, add filter, और, यहां पे लिखो label, लेबल, consulting, अब देखो, consulting माले आ गए, आ गए, अब यह आपको देखने में बहुत बड़ा feature नहीं लग रहा होगा, बर जब आप बड़े सारी campaign नर्न करोगे न, तो यह बहुत ही जबर्दस feature, अब इसे delete करना है label को, तो वापस label पे जाओ, और यहां click करो, और यहां delete करो, ठीक, अब suppose करो इसको label देना चाहते हो, तो apply, label, और new label, say subscribers का है, तो मैं लिख देता हूँ, youtube, subs, color, rate, apply, अब वापस जूणना है तो, add filter, label, youtube, subs, ठीक, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा काम का feature है, अगर आपके पास बड़ा add account है, जिसमें multiple campaigns चल रहे हैं, तो label की help से आप उसको easily क्या कर सकते हो, organize कर सकते हो, इसलिए हम labels का use करते हैं, ठीक है जी, so that's it from this video, thank you so much for watching.